नहीं गुड़िया बेटी, ये गलत बात है। किसी से बिना पूछे उनका सामान लेना चोरी कहलाता है और चोरी सबसे गलत आदत होती है, छुड़ाई नहीं छूटती। ठीक है मम्मा, अब मैं किसी से चीज लेने से पहले उनसे उनकी इजाजत लिया करूँगी। मेरी प्यारी समझदार गुड़िया बेटी।
ये क्या गौरी, तुम बाजार सब्जी की खरीदारी करने गई थी या चोरी करने, जो ये खिलौने चुरा लाई हो गौरी? पता नहीं कालू जी क्यों ये बचपन में लगी चोरी की आदत लाख कोशिश करे भी नहीं छूट पाती। वो सब छोड़ो गौरी, हमारा जग्गू अब बड़ा हो गया है। मैं सोच रहा हूँ अब अपने जग्गू की शादी कर देनी चाहिए। कालू जी सोच तो मैं भी यही रही हूँ, लेकिन मैं अपने जग्गू का बियाह अमीर खानदान में करूँगी। तुम्हें तो पता है काम काज तो होता नहीं मेरे जग्गू से। अगर मेरे बेटे के ससुराल वाले अमीर होंगे तो अच्छे बुरे समय में ध्यान तो रखा करेंगे। अरे गौरी, बस सुशील संस्कारी बहू आए घर में, बाकी अमीर गरीबी क्या देखती हो। अमीर गरीबी का पाठ मुझे ना पढ़ाओ, वो तो जैसे तैसे तुम्हारे साथ गरीबी में जीवन निकाल लिया मैंने, और कोई कवि होती तो कब का छोड़ के चली गई होती। बातें बातें तो तुम ऐसे कर रही हो जैसे तुम्हारे मायके वाले बहुत अमीर हो। चिड़िया जग्गू के लिए एक रिश्ता बता रही थी, कल उससे जाके बात कर लेना, तुम्हें समझ आएगा तो ही बात आगे बढ़ाएँगे।
और अगले दिन गौरी कालू के कहने पर चिड़िया से जग्गू के रिश्ते की बात करने जाती है।
कोई पैसे कौड़ी भी है उनके पास या गरीब का गरीब परिवार है?
गौरी बहन, लड़की की माँ चील पक्षियों के यहाँ साफ सफाई का काम किया करती थी। माँ के मरने के बाद चील पक्षियों ने ही लड़की को गोद ले लिया और अपनी बेटी की तरह पाला पोसा है। आगे जैसा तुम ठीक समझो वैसा गौरी। ये सब सुन गौरी मन ही मन सोचने लगती है।
चील पक्षी की यहाँ पली बड़ी है तो मतलब ऊँचे घराने की है लड़की, यानी कि दहेज में मुझे मोटी रकम भी आसानी से मिल जाएगी। शादी आज नहीं तो कल तो करनी है जग्गू की, क्यों ना जाके हम बात कराए उनसे, और मैं भी देख लूँगी अपनी होने वाली बहू को।
और फिर गौरी चिड़िया और हरी तोते के संग अपनी बहू देखने चली जाती है। चील बहन, ये गौरी कवि है, ये देखने आई है आपकी बेटी को अपने बेटे के लिए।
नमस्ते बहन जी। नमस्ते जी नमस्ते। जग्गू है मेरे बेटे का नाम, लाखों कौवों में एक है। काला घेरा रंग, तेज तर्रार चोंच और मोटी घेरी आँखें, ऐसा है मेरा जग्गू। हमारी बेटी भी बहुत सुंदर है, सब काम कर लेती है, जैसे भोजन की खोज, घोंसला बनाना, तेज बारिश में उड़ना, और तो और पढ़ी लिखी होने के साथ सिलाई बुनाई भी कर लेती है। सब सिखाया है हमने हमारी बेटी को। कौवी तो मुझे आ गई है पसंद। दहेज में क्या क्या दोगी अपनी बेटी को?
जो भी दोगी तुम्हारी बेटी के ही काम आएगा। गोद ले हुई इकलौती बेटी है, जो कुछ हमारा है सब इसी का समझिए। तो फिर बहन मेरी तरफ से रिश्ते की हामी है। अब कल आप हमारे घर आके जग्गू को भी देख जाए, जैसा आप ठीक समझे। कौवी के पापा के साथ मैं कल दामाद जी को देखने आ जाऊंगी।
अब गोरी चिड़िया तोता वापस चल देते हैं। चिड़िया चिड़िया कितनी लालची है ये गोरी, देखा कैसे बेशर्मों की तरह दहेज मांगने के लिए मुंह खोल रही थी। हम बीच में कुछ बोल देते तोते भैया तो गोरी हमारे ही पीछे पड़ जाती।
देख आई हो रिश्ता? हाँ देख तो आई हूँ। लड़की कोई खास सुंदर नहीं है, लेकिन परिवार अच्छा खासा दहेज देने को तैयार है। कल वे भी जग्गू को देखने आ रहे हैं, तो मैं जैसा ठीक लगे वैसा करूँ। शादी के बाद मुझसे कुछ ना कहना।
रात में सभी पक्षी चैन से सोए हुए होते हैं, लेकिन गोरी की आंखों में नींद दूर दूर तक नहीं होती।
आंख बंद करती हूँ तो वो जड़ाऊ हार जो चील पक्षी ने पहना था सामने घूम जाता है। कैसे भूलूं उस हार को? गौरी देखो मुझे लग रही हूँ ना इस हार में जंगल की सबसे सुंदर कौवी। इस हार पे हक सिर्फ तुम्हारा है। अब जल्दी करो और चुरा लाओ हार को।
अब लालची गोरी आधी रात में ही चील की घर की तरफ जाने लग जाती है। रात इतनी गहरी थी कि दूर दूर तक एक पक्षी भी नजर नहीं आता। खिड़की के बाहर से देखने पर सारा चील परिवार सो रहा होता है। अब गोरी दबे पाँव अंदर आ जाती है। जैसे ही गोरी हार को हाथ लगाती है, मम्बा चील की आंख खुल जाती है। अंधेरे में कुछ साफ साफ नहीं दिखने पर चील पक्षी बस चिल्लाने लगती है।
चोर चोर, हमारे घर चोर घुस आए हैं।
गोरी जैसे ही भागने की कोशिश करती है, हड़बड़ाहट में नीचे गिर जाती है। अंधेरे में कुछ साफ साफ दिखाई तो देता नहीं है, इसलिए पापा चील चोर को दे दनादन पीटने लग जाते हैं।
अच्छे से डंडे बरसाइए पति जी, मेरा पसंदीदा हार चुरा रही थी ये चोरनी।
जब गौरी से मार बर्दाश्त नहीं होती तो आखिर वह अपना मुंह खोलती है।
चोरनी नहीं, होने वाली समधन हूँ तुम्हारी।
अब गोरी मुजरिम की तरह बड़ी शर्मिंदा होकर सबके सामने खड़ी थी। मम्मा मम्मा, मैं ऐसे घर में ब्याह के नहीं जाऊंगी जहां मेरी सासू माँ चोरी चकारी करती हो।
अरे नहीं बिहाना हमें हमारी बेटी तुम जैसे लोगों के घर चली जाओ, इससे पहले हम पुलिस बुला लें।
आज तक गोरी ने काफी चोरियां की थी, लेकिन इतनी शर्मिंदा वो कभी नहीं हुई।
हाय राम, कैसे मारा जालिमों ने मुझे, कितनी शर्मिंदगी लग रही है। आज तो शर्म के मारे कहीं डूब मरने का मन कर रहा है। मैं कसम खाती हूँ आज के बाद कभी चोरी नहीं करूंगी।
प्यारे दोस्तों, गोरी तो घर जाके चुपचाप से सो गई, क्योंकि बुरे काम का बुरा ही फल मिलता है। ऐसी ही नई नई कहानी के लिए मेरा ये नया चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।